मैंने 308 के भाव पे जियो के दस हजार शेयर खरीदे हैं और मेरे पास होल्ड करने का टाइम है 10-15 साल और मेरे पास और कोई स्टॉक नहीं है, कोई पोजीशन नहीं है, मैं सिर्फ इसी में इन्वेस्टेड रहना चाहता हूँ, तो क्या आपकी राय है?
हम्म जी। अच्छा। ठीक है, चलिए अच्छी बात है। एक लमसम निवेश किया है आपने jio financial services में और मुनाफा भी आपको अच्छा हो रहा है क्योंकि क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा ले रखी है, इस वजह से मुनाफा वो दिख भी रहा है स्क्रीन पर। और 308 पे लिया था, 333 पर कारोबार कर रहा है। सौरभ जी, एक इन्वेस्टमेंट के तौर पे लिया है, होराइजन 10 से 15 साल का है और इसी स्टॉक में इन्होंने निवेश किया, बाकी और इनका कोई निवेश नहीं है। कैसा लग रहा है आपको, ये सिलेक्शन सही है, कंटिन्यू करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए या फिर कुछ और आपको स, आप इनको सलाह देंगे, आ, कोई और स्टॉक रिकमेंड करेंगे जिससे कि ये थोड़ा जो अपना निवेश है वो थोड़ा डिवाइड कर लें, एक ही स्टॉक में निवेश करना क्या सही रहेगा?
बिल्कुल ठीक बोला पूजा जी। जनरली रिकमेंडेशन यही होती है कि आप एक पोर्टफोलियो बनाएं, एक पोर्टफोलियो स्टॉक्स का हो जिसमें अगर आप कोई कंपनी का अगर फाइनेंशियल परफॉर्मेंस अच्छा ना भी है तो आपको बड़ा लॉस ना हो और आपको कोई कंपनी फायदा भी दे, तो इस, इसी वजह से पोर्टफोलियो की सलाह दी जाती है। हालांकि वैसे बड़ा पैसा पूजा जी कॉन्सेंट्रेटेड बेट्स में ही बनता है। इन्होंने शायद कॉन्सेंट्रेटेड बेट के रूप में ही जियो फाइनेंशियल को लिया है, जो दस हजार शेयर इन्होंने बात करी। लार्जली इन्होंने बेट, बेट किया है रिलायंस ग्रुप के ऊपर, मुकेश अंबानी जी के ऊपर। तो मैं समझता हूं कि वो कुछ हद तक ठीक भी है, क्योंकि एक बड़े प्लान के साथ उन्होंने जियो फाइनेंशियल को मार्केट में उतारा है। मार्केट में धीरे धीरे अभी ये पैड बनाना शुरू कर रही है कंपनी, अभी रिजल्ट्स में रिफ्लेक्शन आना बाकी है, पर चूंकि इनका दस साल का नजरिया है तो मैं समझता हूं कि उस नजरिए के हिसाब से शायद बिल्कुल ठीक इन्होंने किया है, क्योंकि आने वाले समय में हम देखेंगे जियो फाइनेंशियल का विस्तार होते हुए कंपनी इस तरह से अपने पैर फंसाएगी, जो बढ़ाएगी कि कंपटीशन भी देगी मार्केट में, फाइनेंसिंग के अंदर और डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसेस के अंदर एक बैंक के रूप में भी साबित हो सकती है कंपनी। तो मैं समझता हूं कि दस साल के नजरिए के साथ आप बिल्कुल बने रह सकते हैं।
पर बने की आपको सलाह मिलती हुई। चलिए, इन सब के बीच में व्हाट्सएप पर भी सवाल हमारे पास आ रहे हैं। उमेश का सवाल है ग्वालियर मध्य प्रदेश से, और इन्होंने सन फार्मा पे राय जाननी चाहिए। 1580 के भाव पे इन्होंने सन फार्मा का स्टॉक खरीदा है, अंठावन शेयर इनके पास है। फिलहाल तो मुनाफे में है ये, और मैं जितना देख पा रहा हूं कि पिछले हफ्ते की इनकी खरीद यहां पर नजर आ रही है, 10-11% तक का इनको फायदा यहां पर हुआ है। पिछले पांच दिनों में हम देखें तो ये स्टॉक ने अच्छा ट्रेंड दिखाया है, पिछले एक महीने से भी अच्छा चला है, लगभग साढ़े ग्यारह परसेंट ये स्टॉक चढ़ा है। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि इस स्टॉक में मुनाफा वसूली देखने को मिल रही है। तेजस जी बताइए, सन फार्मा में क्या आपका शॉर्ट टर्म नजरिया होगा? पिछले हफ्ते की खरीद लग रही है।
देखो, सन फार्मा एक आउट परफॉर्मिंग काउंटर है। पिछले वीक का हम वीकली चार्ट देखें तो स्टॉक ने एक फ्रेश ब्रेकआउट भी दिया है 1640 के ऊपर। लास्ट वीक का क्लोजिंग भी उसके ऊपर। आज हमने हल्की सी मुनाफा वसूली देखी है स्टॉक में, बट ओवरऑल जो देखेंगे तो चार्ट स्ट्रक्चर काफी स्ट्रांग है। मुझे तो लग रहा है ये स्टॉक में बने रहना चाहिए, एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना चाहिए 1635 का। और मुझे लग रहा है यहाँ से स्टॉक एक माइनर डिप के बाद 1750 से लेके 1800 तक के लेवल दिखा सकता है। तो 1635 एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस रहेगा और टारगेट रहेगा 1800 का।